नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Daily Rojgar की एक नई वीडियो पर, जहां पर ladli behna yojana की काफ़ी महत्वपूर्ण खबर आप सभी महिलाओं को मिलने वाली है। यदि आप भी यहां पर इस थंबनेल को देखते हुए आ चुकी हैं, जहां पर दिखाई दे रहा होगा कि बहनों को मिलेंगे पूरे चालीस हज़ार और सत्रहवीं किस्त का पैसा बारह सौ पचास रुपये की राशि के साथ आने वाला है। तो यहाँ पर आपके लिए पूरी जानकारी विस्तृत रूप से प्राप्त होने वाली है। इसके लिए आपको केवल अंत तक जुड़े रहकर इस पूरी जानकारी को देखना आवश्यक है, ताकि आपको भी स्वयं का पक्का घर मिलेगा और बहुत सारा पैसा मिलेगा। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री यादव जी द्वारा जारी इस खबर को अंत तक जुड़े रहकर अवश्य देखें। यहाँ पर सबसे पहले हम बात करने वाले हैं ladli behna yojana चालीस हज़ार रुपये किस्त कब आएगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री मोहन यादव जी द्वारा शुरू की गई ladli behna yojana लाडली बहनों के लिए लगातार लाभ पहुँचा रही है। इस प्रकार यदि बात की जाए awasyojana की, तो महिलाओं को अब तक कोई भी उपहार या उससे जुड़ी अपडेट नहीं मिली है। ऐसा लग रहा है कि मध्य प्रदेश में अब इस योजना को लेकर कोई भी लाभार्थी नहीं बनने वाला है। मतलब मध्य प्रदेश में अब किसी भी महिला को ladli behna Awas Yojana का लाभ नहीं मिल सकेगा। मतलब अब आपके लिए केवल pmawasyojanaka का लाभ मिलेगा, जिसकी पहली किस्त चालीस हज़ार रुपये की राशि के साथ महिलाओं के बैंक खाते में ट्रांसफ़र करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। यदि आपका नाम भी लिस्ट में शामिल है तो आपके लिए पैसा मिलेगा। यदि आपका नाम लिस्ट में नहीं आया है तो बहुत जल्द रजिस्ट्रेशन होंगे और आप अपना नाम जुड़वाकर इस योजना के तहत लाभार्थी बन सकेंगी, जिससे आपको चालीस हज़ार रुपये का फ़ायदा मिलेगा और आपके लिए कुल सवा लाख रुपए की राशि मिलेगी, जिससे आप स्वयं का पक्का घर तैयार कर सकेंगी। तो आपके लिए पहले प्रश्न में यही था कि चालीस हज़ार रुपये की किस्त कब आएगी। तो जैसे ही आपका नाम लाडली बहना आवास के तहत पंजीकृत हुआ था, उसी प्रकार से pmawasyojanaka के तहत पंजीकृत होकर आपके लिए यह लाभ और पैसा प्राप्त हो जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हुए देख सकते हैं कि ladli behna yojana की सत्रहवीं किस्त कब आएगी। जैसा कि आपको पता है कि हर महीने की दस तारीख को पैसा मिलता है, उसी प्रकार से अक्टूबर के महीने में भी महिलाओं के लिए बारह सौ पचास रुपये की राशि निश्चित समय पर भेज दी जाएगी। लेकिन मोहन यादव जी द्वारा कोई भी नया ऐलान जारी करते हुए महिलाओं की किस्त में बढ़ोतरी की जा सकती है एवं पैसा भी जल्दी दिया जा सकता है, जिसकी अपडेट बहुत जल्द आपको प्राप्त होने वाली है। क्योंकि जैसे ही नया महीना शुरू होता है, दस तारीख निकट आती है, महिलाओं के लिए नई-नई खबरें आना शुरू हो जाती हैं। यदि आप भी इस योजना के तहत इंतज़ार कर रही महिला हैं तो आपके लिए बहुत जल्द आवास के चालीस हज़ार मिलेंगे और 17वीं किस्त के बारह सौ पचास रुपये प्रदान किए जाएंगे। तो आप सभी लाडली बहनों के लिए बहुत सारे उपहार बहुत जल्द प्राप्त होने वाले हैं, जिससे जुड़ी अपडेट यहाँ पर दी गई है। जैसे ही इस योजना अथवा पीएम awasyojana या लाडली बहना योजना या इसके साथ ही मध्य प्रदेश से जुड़ी कोई भी अपडेट सामने आती है, यहाँ पर आपको सबसे पहले जानकारी दे दी जाएगी। तो चैनल से जुड़ी रहकर ऐसी ही अपडेट देखते रहें। धन्यवाद।